मंत्र जाप तो आप सब लोग करते हैं, बट मंत्र जाप तो बहुत कर लिया, बहुत सारे मंत्र भी जाप कर लिए, मंत्र एक्टिवेट भी हो गए हैं, हो गए हैं नहीं ये भी डिस्कस करेंगे। एंड अब मंत्र को इस्तेमाल कैसे करना है, क्या मंत्र का क्या इस्तेमाल होता है, मंत्र जाप का क्या यूज होता है, कैसे आप use कर सकते हो उस मंत्र को, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। बहुत अच्छी वीडियो होने वाली है क्योंकि ये चीजें एक आम इंसान तक पहुंचनी बहुत जरूरी है। तो अगर आप भी इस टॉपिक के बारे में जानना चाहते हो, जुड़े रहिए, वीडियो देखिए अच्छे से क्लियरिटी के साथ मैं आपको इसके बारे में समझाने वाला हूं। Jai mata di आप सभी को। You are watching Maa Adishakti meditation kendra। हम सबके प्यारे से छोटे से चैनल में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। देखो, सबसे पहली बात तो मंत्र ना आपका सात्विक और वैदिक होना चाहिए, यानी कि मंत्र में बीज होना चाहिए। बीज कैसे? जैसे शिव जी का है ओम नमः शिवाय, विष्णु जी का है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, और माँ भगवती के अनेक मंत्र है जिसमें से एक निर्वाण मंत्र ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। अब बीज क्या है? जैसे कि ओम एम, एम बीज है, ह्रीम भी बीज है, है ना, क्लीम भी बीज है, है ना। ऐसे ही हनुमान जी का बीज क्या होता है? हम, है ना, हन भी बोलते हैं, हम भी बोलते हैं, ये भी होता है। और भी बहुत सारे बीज मंत्र है, भैरव जी का है, हनुमान जी का है, माँ दुर्गा का भी होता है, माँ काली का होता है, जैसे कि ओम क्रीम कालिका ये नमः, क्रीम हो गया माँ का बीज, और ओम क्रीम कालिका नमः पूरा बीज मंत्र है, सात्विक मंत्र है। बीज मंत्र का इस्तेमाल करना और बीज मंत्र बहुत अच्छा होता है। सबसे अच्छी बात है कि बीज मंत्र ना आपको इस मंत्र से एनर्जी बहुत अच्छी मिलती है और आप इस एनर्जी को बहुत इजीली use कर पाते हो। देखा जाए तो ये एक ऑटोमेटिक मशीन है, यानी कि आजकल देखा ना अपने ऑटोमेटिक कार्स आ गई, समझिए सात्विक और वैदिक मंत्र ऑटोमेटिक होते हैं, यानी कि आपको इनमें ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। समझते हैं इन चीजों को। देखो, सबसे पहली बात तो मैं आपको बताता हूं, बहुत लोग कहते हैं कि मंत्र को सवा लाख करने पर मंत्र एक्टिवेट होता है। मेरा मानना ना ऐसा है। आपको मैं कारण और हर चीज अच्छे से समझाऊंगा। अगर आप कोई भी मंत्र जब पहली बार इस्तेमाल करना, पहली बार जपना शुरू करते हो ना, तो मंत्र कभी भी सवा लाख पे एक्टिवेट नहीं होगा। आपको महसूस होने लग जाएगा, लेकिन प्रॉपर तरीके से वो मंत्र एक्टिवेट बहुत टाइम बाद होगा, पहला मंत्र। और जब आप दूसरा करेंगे तो वो जल्दी हो जाएगा, तीसरा करेंगे तो और जल्दी हो जाएगा, और अगले मंत्र करने लगेंगे तो सवा लाख क्या आपको शायद पचास हजार भी करने की जरूरत नहीं होगी, तीस बीस हजार भी शायद आप मुश्किल से कर पाओगे, और आपको उसके एनर्जी को इस्तेमाल करना भी आ जाएगा और महसूस करना भी। और एडवांस लेवल पे जाओगे और अच्छे साधक अगर आप हो गए हो, बहुत सारे मंत्र आपने कर लिए हैं, मंत्र जाप काफी समय से आप कर रहे थे, भले एक मंत्र भी आपने काफी समय से किया है, बहुत अच्छे से किया है, तो इतना अच्छा आपकी एनर्जी हो जाएगी वो मंत्र की शायद आप एक माला भी अगर आप रोज कर रहे होगे तो कुछ समय में वो मंत्र एक्टिवेट हो जाएगा। तो बहुत एनर्जी आपको अच्छी मिलती है मंत्रों से, और वैदिक मंत्र की एनर्जी बहुत अच्छी होती है। तो पहला मंत्र हमेशा एक्टिवेट होने में समय लगाता है, बाद वाले मंत्र बहुत जल्दी एक्टिवेट कर पाते हो। कभी भी मंत्र को गिनिए मत, भगवान भी आपको गिन के प्यार नहीं देते हैं, गिन के ऊर्जा नहीं देते हैं, भगवान आपको गिन के पैसा नहीं देते।
ना गिन के आपको दिमाग दिया है है ना? ना गिन के आपको दिन दिए हैं, है ना? गिन के भी खुशियाँ नहीं दी है। तो इसलिए आप भी भगवान को कभी भी गिन के मंत्र ना करें। आप समय के अनुसार बैठे, जैसे कि आपके पास आज एक घंटा है तो एक घंटे तक आप चैंट कीजिए। पंद्रह मिनट है तो पंद्रह मिनट तक कीजिए। जैसे आपका टाइम हुआ, उठने का मन है, माला कंप्लीट की, माथे से लगाया, दो मिनट के लिए बैठे, ब्रीथिंग एक्सरसाइज की, हाथ को रब किया, आँखों पे लगाया, फेस पे लगाया, छाती पे लगाया, हृदय चक्र पे लगाया, नाभि कमल पे लगाया, अंडर आर्म से बैठे। नाउ मंत्र आपका एक्टिवेट हो रहा है, आप महसूस कर पा रहे हो मंत्र की एनर्जी, बॉडी आगे पीछे होती है कॉस्मिक एनर्जी के गिरने से, वाइब्रेशन फील होती है बहुत अच्छी, आपके को गूज बम्प्स बहुत ज्यादा आते हैं, आपके हाथ के रोंगटे खड़े होते हैं, है ना, बहुत अच्छी एनर्जी आप महसूस कर पाते हो, बहुत अच्छी। स्वप्न दर्शन भी भगवान के हो गए। जब आप जाप करना शुरू करते हैं, भगवान के स्वप्न दर्शन शुरू हो जाते हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं वो मंत्र एक्टिवेट हो गया। नाउ मंत्र का क्या इस्तेमाल होता है? बीज मंत्र जब हम जाप करते हैं ना, तो आपका पौधा उगता है। कहाँ पे उगता है? आपको रूट चक्र पर। जब वो पौधा पेड़ बन जाएगा तो वो फल देगा। अब उस फल में आपको क्या मिलेगा? उस फल के अंदर आपको मिलेंगी सिद्धियाँ। सिद्धियाँ और भगवान के अंश, भगवान के तत्व, अलग-अलग प्रकार के फूल होते हैं, फल होते हैं। फल और फूल उगते हैं ना, वैसे ही ये सारी चीजें आपके पेड़ में लगेगी। सिद्धि क्या होती है? सिद्धि आपके भगवान का ही एक स्वरूप होता है जो आपके साथ हमेशा होते हैं, आपको प्रोटेक्ट, प्रोटेक्शन देते हैं, आपकी फैमिली को प्रोटेक्शन देते हैं नेगेटिविटी से, आपके हमेशा सुरक्षा करते हैं। जो भी आप प्रार्थना करते हो वो उन तक पहुंचती है और जो भी वो आपको समझाना या बताना चाहते हैं वो आप तक पहुंचता है। जैसे कभी कभार आप कुछ गलत डिसीजन ले रहे होते हो, मन में एकदम से आ जाता है कि यार ये डिसीजन गलत है, कि आपको नहीं करना चाहिए। ये है मंत्र की ताकत, जो आप ये बात समझ पाए। अब मंत्र के और भी अनेक अनेक यूज है, अलग अलग यूज है। सबसे पहले तो देखो, सिद्धियां जो होती है ना, भगवान की जो एनर्जी होती है, उसको भी एनर्जी चाहिए होती है। उस एनर्जी को भी हमें कुछ एनर्जी देनी पड़ती है। भाई रिमोट कंट्रोल कार आ गई, ठीक है, बट उसमें सेल तो लगाना पड़ेगा। सेल के लिए ना, वहां तक एनर्जी पहुंचाने के लिए सुगंध यानी कि फ्रेग्रेंस एक बहुत अच्छा टूल होता है, बहुत अच्छा फूड है उनके लिए। क्योंकि एस्ट्रल वर्ल्ड में जितनी भी एस्ट्रल बॉडी है, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव, एक ही सेंस उनका एक्टिव होता है। पांच सेंस होते हैं ना, टच, देखना, सुनना, सूंघना। तो इसमें से सूंघना जो होता है, ये एक सेंस जो है सिर्फ एक्टिव रहता है, ठीक है। नाउ आप जब सुगंध निवेदित करते हैं, हम हवन करते हैं, गूगल लोभान डालते हैं, इलायची डालते हैं और कपूर पे जलाते हैं लौंग इलायची, तो ये फ्रेग्रेंस उनको एनर्जी देती है और अग्नि तत्व इनकी एनर्जी को क्लीन करता है। इस टॉपिक के ऊपर मैं आऊंगा सिद्धि को इस्तेमाल करने वाले पर, क्योंकि मैंने सिद्धि पे एक वीडियो ऑलरेडी बनाई है, आप वो भी देख सकते हो। मेरे चैनल पे विजिट करोगे आपको लेटेस्ट वीडियो में इससे पीछे वही दिखेगी।
नाउ एक और बात, अब मंत्र की मैं बात करूँ, मंत्र के इस्तेमाल पे तो ध्यान से सुनो। मंत्र से ना वाटर एलिमेंट भी जागृत किया जा सकता है। मैं आपको बताता हूँ कभी कभार ना हम लोगों को बहुत डर लगता है। मैं आपको दो तीन चीजें बताता हूँ, वाटर एलिमेंट पे भी आता हूँ। किसी के हम घर जाते हैं तो हमें डर लगता है ना कि यार ये कुछ खिला रहा है हमें और कहीं इसमें कुछ नेगेटिव तो नहीं है, because हम लोग, I know हम सब लोग बहुत एजुकेटेड हैं, बट किसी का कुछ नहीं कह सकते। कभी कभार डर लगता है यार इससे तो बहुत डर लगता है, ये हमें कुछ खाने को दे रहा है, इसके अंदर के नेगेटिविटी तो नहीं है। आपने सुना होगा ना, बालाजी जाते हैं तो वहां पर भी कहा जाता है कुछ कोई दे तो मत खाना, क्योंकि नेगेटिविटी हो सकती है। फूड में नेगेटिविटी डाल के आपको खिला दी जाती है तो परमानेंट आपके स्टमक में नेगेटिव एनर्जी भर जाती है और पेट तो पूरा डेड बैंड बच जाती है। क्या करें अब भाई? इसके लिए ना कभी भी डर लगे, मंत्र के इस्तेमाल करने का पहला तरीका बता रहा हूँ। बैठ जाओ सबसे पहले तो। जैसी खाना आए ना, मन में चैंट करा, जैसे कि मैं मन में बोल रहा हूँ बट आपको बोल के दिखाता हूँ, ओम नमः शिवाय, नमः शिवाय, नमः शिवाय, नमः शिवाय। दो तीन बार बोला, पांच छह बार बोला, एंड then blow, फूक मारी ऐसे, दोबारा दोबारा, तीन बार, डेड। जो भी नेगेटिव एनर्जी, जो भी नेगेटिव चीज उसके अंदर होगी, 90% खत्म हो जाएगी वहीं की, और 10% आपको असर ही नहीं करेगा, because आप बहुत एनर्जेटिक हो। दो दिन बैठ के जाप करोगे 10% भी गायब, है ना। 90% एंड है। उसके बाद आपने घर पे कभी भी हवन भी बैठ गए आप कहीं, जाप भी कर लिया, इतना फर्क नहीं पड़ेगा, because आपकी ऊर्जा भी तो डेवलप्ड है ना, आपका स्टमक उसको आराम से झेल सकता है, डेड एकदम। सबसे पहला तरीका। दूसरा तरीका क्या होता है, कभी कभार you feeling कि यार घर में कुछ गड़बड़ है, घर में कुछ नेगेटिविटी है, क्या करें? आपको पता है एक आम इंसान जब हवन करता है और एक मंत्र को जाप करने वाला जब हवन करता है, उसमें दिन रात का अंतर होता है। मंत्र को जाप करने वाला जब हवन करेगा ना, तो वो समझ ला वो मिसाइलें चला रहा है घर पे, यानी कि नेगेटिविटी के ऊपर बॉम्ब्स गिर रहे होंगे, ब्लास्ट हो रहा होगा एस्ट्रल वर्ल्ड में, उस घर में सबकी सफाई हो रही होगी अच्छे से। और आम इंसान जब हवन करेगा तो नॉर्मल हवन हो रहा है, एनर्जी मिल रही है आपको, बट सिद्धि वाला इंसान जब हवन करता है तो वो सिद्धि इस्तेमाल कर रहा होता है। उसने बोला ओम नमः शिवाय स्वाहा डाला और प्रार्थना की कि हे शिव भगवान, कोई भी नेगेटिविटी है तो वो हमारे घर से चली जाए। शिव भगवान की जो सिद्धि जागृत होगी, चाहे वो माता काली की हो या बजरंग बली का तत्व जागृत हुआ हो, आपके शिव जी को प्रणाम करने से, या शिव जी के भी कभी कभार दूत होते हैं बहुत सारे, उनके भी बहुत सारे सेवक हैं, उनका कोई गण हो, तो फटाफट से वो पिटाई लगाता हुआ सारी नेगेटिविटी को आउट। अब आम इंसान कर रहा है तो सिद्धि तो उसके पास नहीं है, बट ये वो एनर्जी भगवान तक पहुंच रही है, तो आपको आशीर्वाद प्राप्त होता है। ठीक है, अब आपने क्या किया, आपने घर में सपोज जला लिए वो कपूर, अब आपने हाथ में लौंग लिया, आपने सपोज जाप किया ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे का, और आपको नेगेटिविटी महसूस हो रही है तो ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे स्वाहा की ग्यारह आहुति डाली। लास्ट में आपने जाप करते हुए प्रार्थना की कि माँ भगवती मेरा कल एग्जाम है, मैं आपसे प्रार्थना करता हूं कि मेरी दी गई आहुति को आप स्वीकार करके मेरी आने वाली परीक्षा में मुझे सफल करें। ऑब्वियसली मेहनत करके जाना, ऐसा नहीं है कि आता कुछ भी नहीं है और माँ से प्रार्थना कर ली। माँ आपको याद दिलाने में, आपको एक लक प्रोवाइड करने में कि आपका सब कुछ अच्छा जाए, कोई भी बाधा ना आए, आप रिलैक्स रहे, टेंशन ना हो और पेपर कर पाए, पेपर भी आसान आए, जरूर हेल्प करेंगी।
ठीक है? तो आपने राम से प्रार्थना की, आपने प्रार्थना किया, कल मेरा इंटरव्यू है और मेरा इंटरव्यू अच्छा जाए बहुत तो वो स्वीकार हो जाता है है ना? यही आप एक पान के पत्ते के ऊपर सपोज़ बजरंगबली के भक्त हो तो दो लौंग, दो बताशे और दो इलायची रख ली, है ना? सिंदूर रख लिया थोड़ा सा ऑरेंज वाला, एक जनेऊ रख लिया। आप ये हनुमान जी को अर्पित करके आएँगे मंडे को और मंत्र बोलकर आएँगे जो आप जप करते हैं, वहीं पर खड़े होकर आपने ग्यारह बार मंत्र बोला, प्रार्थना की कि भगवान आप मेरा जॉब इंटरव्यू या मेरी जो भी परेशानी है लाइफ की, आप उसे खत्म कर दें और अपने चरणों में मुझे स्थान दें, ऐसा कहेंगे और कलयुग में मेरा साथ दें तो भगवान आपका साथ निभाने लगते हैं। तो ये कुछ मंत्र के तरीके होते हैं, है ना? कभी आपको बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फील हो रही है, कपूर जलाया, सामने बैठ के जाप कर लिया, दो इलायची, दो लौंग रख ली, एक तेज पत्ता रख लिया। तो ये मंत्र को इस्तेमाल करने के अलग अलग तरीके के। अब मंत्र से वाटर भी जागृत किया जा सकता है, मंत्र से पानी भी जागृत किया जा सकता है। कैसे? आप बैठ गए आसन पे एंड पानी ले लिया आपने, आप एक ग्लास में, एक बॉटल में ले लिया, आपने ग्यारह बार मंत्र पढ़ा, तीन बार ब्लो कर दिया, तीन बार ब्लो हुआ, तीन बार ब्लो करने से वो वाटर एक्टिवेट हो गया है। किसी को भी नेगेटिविटी है, आपको पानी उसको पिलाएँगे, उसे रिलीफ महसूस होगा। आपके घर में नेगेटिविटी आपको महसूस होती है, पानी आप घर में छिड़केंगे, पॉजिटिविटी फील होगी, ठीक है। आप खुद पी सकते हो, ठीक है, आप खुद इसे घर में स्टोर करके रख सकते हो, वो एक्टिवेटेड वाटर हो गया, उसमें मंत्र की जो एनर्जी है आपने वो फिल कर दी, वो फिल हो गई तो वो मंत्र एक्टिवेट हो गया, पानी एक्टिवेट हो गया, मंत्र तो आपका एक्टिवेट था। ये कुछ प्रोसेस होते हैं, बट इनको इस्तेमाल करना बहुत जरूरी है। अब जो मेरे से क्लासेस लेते हैं जनरली, अभी हम लोग इसी टॉपिक पर आगे बात करने वाले हैं एंड हमने फायर एलिमेंट को पूरा स्टडी करना, अभी फिलहाल हम वाटर एलिमेंट को स्टडी कर रहे हैं, अर्थ एलिमेंट हमने स्टडी कर लिया है कि कैसे अर्थ एलिमेंट को use करके आप हीलिंग कर सकते हो, कैसे आप अपनी ऊर्जाओं को बैलेंस कर सकते हो। अभी हमने वाटर एलिमेंट सीखा है कि एक पानी का बहुत बड़ा बॉल रखा है, उसके साथ हमने एक थेरेपी की है वाटर की, अपने आप को हील करने के लिए, सामने वाले की हीलिंग करने के लिए। बहुत सारी चीजें सीखेंगे, चक्रों के बारे में ज्ञान लेंगे एंड ऑरा स्कैनिंग भी जब होती है तो मैं बहुत लोगों को कुछ उपाय बताता हूँ जो मैंने आज आपको बताया इनमें से, ताकि देखो किसी के घर में नेगेटिविटी है तो आप ये कर लीजिए, ये करिए, महसूस अच्छी होगी। अभी रिसेंटली मैंने चेक किया एक इंसान को, तो वो लेडी थी एंड उन लेडी के पास सिद्धियाँ थी काफी सारी, उनके पिछले जन्म से भी कनेक्टेड थी, उन्हें महसूस होती थी, बार बार दर्शन होते थे बट उन्हें पता ही नहीं था, और वो जाप करती थी बट बहुत कम, वो सिर्फ करती थी लक्ष्मी जी का जाप, लेकिन सिद्धियाँ बहुत अच्छी थी, बहुत पुरानी उनकी एंड पिछले जन्म से कनेक्टेड थी, माँ काली की और हनुमान जी की। तो मैंने जब उन्हें बताया तो उन्होंने जब महसूस किया, बताए हुए उपाय किए, तो उन्हें बहुत पॉजिटिविटी महसूस हुई, उन्हें दर्शन हुए और उनसे कनेक्शन बन गया एक बहुत अच्छा। तो अब वो एकदम करेक्ट पाथ पे चल रही है, है ना। उनका ऑरा भी अच्छा था, हालाँकि कुंडलिनी वीक थी उनकी, हृदय से नीचे थी, ध्यान नहीं लगाते थे, तो ध्यान के बारे में मैंने रेकमेंड किया, थोड़े बहुत टिप्स दी। तो डेफिनेटली आप भी जुड़कर ऑरा स्कैनिंग भी कराना चाहते हो, टिप्स एंड ट्रिक्स लेना चाहते हो अपनी लाइफ के लिए एंड साथ ही में मेडिटेशन क्लासेस के लिए जुड़ना चाहते हो, डेफिनेटली आप मेरे दिए गए नंबर पर जो आपकी स्क्रीन पे है ऊपर आप जुड़ सकते हैं, मेरी टीम से बात कर सकते हैं, डेफिनेटली आप आगे प्रोसेस बढ़ा सकते हैं। Jai mata di, आप सभी को लेकर आऊँगा मैं ऐसी बहुत सारी और भी अच्छी अच्छी वीडियोस।
मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड डेफिनेटली हम लोग मिलेंगे ऐसी बहुत सारी वीडियोस के साथ। Jai mata di आप सभी को, जय श्री राम।